hello doston, कैसे आप लोग? तो आज आप सोच रहे होंगे कि मैं इतनी खुश क्यों हूँ। बस ऐ ही ऐ ही खुश हूँ। खुश होने की कोई रीज़न नहीं होती है, क्योंकि आज आपके साथ मैं share करने वाली हूँ बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ही beautiful सा salad decoration की recipe. तो salad decoration की recipe आप सोच रहे होंगे कि इसमें नया क्या है, मैं तो हमेशा share करती हूँ, लेकिन salad decoration में आज कुछ खास है, क्योंकि आज आप सभी के रिक्वेस्ट पे मैं बताने वाली हूँ कि कुकुम्बर से फ्लावर मैं कैसे बनाती हूँ, जो salad decoration करते वक्त मैं बताती हूँ। क्योंकि आप लोगों के बहुत लोगों के क्वेश्चन है कि फ्लावर जब मैं बताती हूँ तो उनको समझ में नहीं आता कि मैंने इसकी कटिंग कैसे की और इसे मैंने कैसे डेकोरेट किया। तो मेरा जो मैं इसे बहुत फास्ट कर देती हूँ, फॉरवर्ड कर देती हूँ, तो उसे थोड़ा सा मैं स्लो करके और आपको अच्छे से समझाऊँ ताकि आप आसानी से अपने salad decoration को कंप्लीट कर पाए। तो ये तो है ही, क्योंकि आज की वीडियो में यही मैं बताने वाली हूँ कि salad decoration को आप कैसे कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। छोटे छोटे टिप्स डाल के आप अपने salad के प्लेट को बहुत ही unique और beautiful बना सकते हैं बिना किसी टेंशन के। तो है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। तो फिर देर किस बात की है, शुरू से अंत तक आप वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसमें छोटे छोटे टिप्स मैं डेकोरेशन के बताने वाली हूँ, क्योंकि डिशेज आप कितने भी बना लो बट डाइनिंग टेबल पे अगर salad का प्लेट नहीं है तो आपका पूरा डाइनिंग टेबल इनकम्प्लीट है। तो अपने इनकम्प्लीट डाइनिंग टेबल को कंप्लीट करने के लिए आज की recipe आप बिल्कुल मिस नहीं kijiega। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जितने लोग मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर लीजिए मेरे चैनल Neelam Ki Recipes को। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, पसंद आए तो आप लाइक kijiega, अपने फ्रेंड के साथ जितना हो सके share kijiega, क्योंकि आपके share करने से, आपके कमेंट करने से हमें हिम्मत मिलती है, हमें प्रेरणा मिलती है और इसे हम और भी ज़्यादा अच्छा करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ देखिए, सबसे पहले मैंने ले लिया है कुकुम्बर और इस तरह उसको कटिंग करना है। आप ये देखिए पीछे वाला पार्ट जो होता है ऐसे इसको इस तरह कटिंग करना है। हो सके तो जिस तरह का डार्क कुकुम्बर मैंने यूज़ किया है ऐसे ही आपने। उसके बाद क्या करना है, इस तरह तिरछा करके और इसके इस तरह पतले पतले स्लाइसेस आपको कट कर लेने हैं। ध्यान रखना है कि बहुत ही पतले स्लाइसेस कट करने हैं। इसमें आपको बहुत शार्प knife की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ी सी कटिंग फिनिशिंग होनी चाहिए जिससे कि सारा जो कटिंग है एक जैसा हो, तभी आप फ्लावर बना पाएंगी। नहीं तो थोड़ा सा भी अगर बड़ा छोटा हुआ तो फ्लावर जो है बनाने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे इस तरह आप बहुत ही बारीकी से महीन महीन बहुत पतले पतले स्लाइसेस होने चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए सावधानी से आपको कटिंग करने हैं। अब इसको डेकोरेट कैसे करेंगे चलिए वो मैं आपको बताती हूँ। तो इसकी कटिंग आपने देखा कि मैंने इस तरह किया है। तो सबसे पहले इसको कटिंग डेकोरेट करने के लिए इस तरह एक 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 करके स्लाइसेस इस तरह रखते जाएंगे तो ये खुद ब खुद सर्कल होते जाएगा। आप देख सकती हैं किस तरह मैं रख रही हूँ, बिल्कुल आसान तरीके से आपको रखना है और इसके स्लाइसेस जो थोड़े चौड़े चौड़े से हैं तो कटिंग करने का आप समझ ही गई हैं कि इस तरह कटिंग करके और आप आसानी से इसे इस तरह फ्लावर बना सकती हैं। तो इस तरह जैसा कि आप देख रही हैं मैंने बनाया है और इसी में एक एक करके जब चारों तरफ आप लगाती जाएंगी तो ये सर्कल हो जाएगा। मान लीजिए जब इसे फ्लावर कंप्लीट करने के बाद अगर सेंटर में फ्लावर नहीं रहे तो आप थोड़ा सा इधर उधर कर सकती हैं। तो ये देखिए जैसे जैसे आप बनाएंगे ये beautiful सा फ्लावर बन के कंप्लीट होगा। ऐसे ही एक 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 करके आपको सावधानी से रखना है। और अगर किसी किसी साइड में ये जो होगा यहाँ पे मेन होता है तो यहाँ पे अगर एक पे एक स्लाइसेज आपके चढ़ने लगे तो इसको थोड़ा सा पास में कर देना है और उसके बाद इसे फिर से इस तरह करना है, क्योंकि जब इसे हम डेकोरेट करते हैं तो थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, जिससे कि फ्लावर थोड़ा सा बड़ा छोटा दिखाई देने लगता है। तो इसे आपको इस तरह से सावधानी से कंप्लीट करना है। ये देखिए ऐसे और इस तरह। ये बीच में आप कहेंगे कि बीच में हमारा इस तरह क्यों दिख रहा है, क्योंकि जब स्लाइसेस कोई बड़े छोटे हो जाते हैं तो इस तरह दिखाई देता है, तो उसे बहुत ही आसानी से हम कवर कर सकते हैं, जिससे कि पूरा फ्लावर बिल्कुल beautiful सा लगेगा। अब कैसे वो beautiful सा लगेगा आपका फ्लावर, ये चलिए आगे मैं आपको दिखाऊंगी, लेकिन पहले इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह देखिए सारे फ्लावरों को मैंने इस तरह आसानी से लगा के कंप्लीट कर लिया है। मैं आपको देख बिल्कुल बिल्कुल मैंने इसे फास्ट नहीं किया है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, बल्कि मैंने थोड़ा सा स्लो भी कर दिया ताकि आप आसानी से समझ पाएँ। अब यहाँ पे मान लीजिए आपकी कटिंग कम है, स्लाइसेस ख़त्म हो गए हैं, तो यहाँ पे आप इन सभी को थोड़ा सा पास कर देंगी तो ये सारे फ्लावर जो है कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये देखिए पीछे साइड से जैसे मैं इनको कर रही हूँ तो एक जगह कर लेंगे। अब बीच में जो ये खाली है यहाँ पे क्या किया जाए जिससे कि आपका फ्लावर पूरा कंप्लीट हो जाए। देखिए बिल्कुल सर्कल हो गया ना, बिल्कुल फ्लावर जैसा लगने लगा इसे। खासतौर से आप इसे झंडा बनाते समय इसका यूज़ कर सकती हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं रख रही हूँ एक कैरेट, कैरेट का एक पीसेस कट करके रख दिया। अब ये बिल्कुल फ्लावर शेप में आ गया है। तो ये प्लेट तो कंप्लीट हो गया। इस तरह आप फ्लावर बना सकती हैं। लेकिन अब इनको हम थोड़ा सा मान लीजिए salad में आपने उस फ्लावर को बना दिया, तो अब इस फ्लावर को आप कंप्लीट कैसे कर सकती हैं, मतलब और भी salad अगर आपको रखना हो तो इसके लिए देखिए मैं यहाँ पे टोमेटो कट कर रही हूँ। ये ऑप्शन है, आप इसके जगह पे बीटरूट ले सकती हैं या रेडिश ले सकती हैं, अनियन ले सकती हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो यहाँ पर देखिए एक एक टोमेटो मैं रख रही हूँ। अब आप सोचेंगे कि इतने प्लेट में अगर मुझे पूरा वेजिटेबल ऐड करना हो तो कैसे ऐड करेंगे। तो जैसे मैंने यहाँ पे टोमेटो रख दिया, तो टोमेटो के पीसेस आप बड़े होते ही हैं, तो इस तरह इसको रख लेंगे। और आप इसमें कुकुम्बर भी, अनियन भी, बीटरूट भी अगर सारा रखना चाहती हैं तो क्या करना है, उसके लिए आपको क्या करना होगा कि इसमें जो टोमेटो है इसके ऊपर आप कुकुम्बर रख दीजिए या इसके ऊपर आप अनियन रख दीजिए, अनियन के ऊपर आप कुकुम्बर रख दीजिए, उसके ऊपर कैरेट रख दीजिए, फिर उसके ऊपर बीटरूट रख दीजिए। ऐसे करके एक ही टोमेटो पे आप लेयर बाय लेयर रखेंगे। तो ये ध्यान रखना है आपको कि हर एक पीसेस दूसरे पीसेस से छोटे होने चाहिए, तो ये बहुत ही ज़्यादा beautiful लगेगा। जैसे कि आप देख सकती हैं बीच में फ्लावर भी हो गया, चारों तरफ ये डेकोरेशन भी हो गया, कितना खूबसूरत लग रहा है। अभी यहाँ पे मैं कैरेट रख रही हूँ, तो इस अभी इतना ही मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि मैं अनियन इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ। आप अनियन ऐड कर सकती हैं कुकुम्बर के जस्ट नीचे, या छोटे पीसेस के होंगे कुकुम्बर सॉरी अनियन, तो आप कुकुम्बर के ऊपर भी रख सकती हैं। तो फिलहाल ये salad का प्लेट आपका कंप्लीट हो गया। अब आप सभी को ये डेकोरेशन कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो आपको अगर अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड के साथ जितना हो सके share kijiega. तो चलिए आपके फरमाइश पे फिर और भी unique इंटरेस्टिंग recipe लेके आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।